नमस्कार प्यारे साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है current affair booster session 32 season 3 में। मैं हूं Sandeep Manudhane और ये सीरीज आपके लिए सभी एग्जाम्स के लिए एक बहुत ही अच्छा प्राइमर का काम करती है। शुरू करते हैं सेशन नंबर 32। सबसे पहले आपको याद दिला दें, लेवल 1 और लेवल 2 की हमारी प्रीमियम मेंबरशिप्स यूट्यूब पर उपलब्ध हैं। इस सेशन के नीचे ही ज्वाइन का बटन दिख रहा है, जरूर ज्वाइन करें। 1 मंथ, 3 मंथ, 6 मंथ्स ऑप्शंस हैं, बहुत प्यारी सर्विसेज हैं, they will be very very useful. अगर आप UPSC मेंस के लिए जा रहे हैं तो लेवल 2 पावर ऑफ 10 जरूर जरूर लीजिए। अदरवाइज भी this is excellent for students and professionals both. Thank you so much. हजारों बच्चे हमारे साथ पढ़ रहे हैं, बहुत लाभ उठा रहे हैं, आप भी जरूर जरूर लीजिए। Thank you so much. शुरुआत करेंगे इंडियन स्टॉक मार्केट्स के फुल अपडेट के साथ। तो कुछ अजब गजब चल रहा है भारत के स्टॉक मार्केट्स में, जिनका रियल इकोनॉमी से प्रैक्टिकली पूरा डिस्कनेक्ट हो चुका है और बहुत बढ़िया चल रहा है स्टॉक मार्केट। तो अब लेते हैं इंडियन स्टॉक मार्केट्स का एक फुल अपडेट। साथियों, सबसे पहले आप देखेंगे that the market seem to be fairly dealing from the real economy now. हमारी जो वास्तविक भौतिक अर्थव्यवस्था है उसमें अनेक प्रकार की चुनौतियां चल रही हैं, लेकिन हमारे बाजार को उससे बहुत ज्यादा फर्क पड़ता नहीं है और बाजार अपना एक लिक्विडिटी के दम पे चलता चला जा रहा है, कुछ ब्लू चिप्स के दम पे चलता चला जा रहा है, कहीं-कहीं फंडामेंटल्स के दम पर भी चल रहा है, but largely central bank funded liquidity से काम हो रहा है। तो सबसे पहले आप देखेंगे पहले चार्ट में सितंबर जो था वो महीना खराब गया और तब ऐसा लग रहा था कि स्टॉक मार्केट में बहुत लंबा चौड़ा करेक्शन आने वाला है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। अक्टूबर में सब कुछ बराबर हो चुका है। जनवरी में सेंसेक्स हाईएस्ट पॉइंट पर गया था, ऑल टाइम हाई 41945 पर। सेंसेक्स जो है वो आप जानते ही हैं, Bombay stock exchange stock market का 30 शेयरों का एक वेटेड अरिथमेटिक एवरेज होता है, जो बेसिकली एक सेंटीमेंट दिखाता है कि भारत के टॉप 30 शेयर जो बीएसई के हैं वो कैसा परफॉर्म कर रहे हैं। It is not a broader indicator, लेकिन सेंसेक्स एक बेल वेदर इंडिकेटर माना जाता है। तो सेंसेक्स के बारे में आप जो भी जानते हैं हमारे साथ कमेंट थ्रेड में शेयर करें। दुनिया के 5-6 टॉप स्टॉक मार्केट इंडेक्स कौन से हैं, इंडाइसेस कौन से हैं, बताइएगा। अब अक्टूबर में ये 40,000 ऑलरेडी क्रॉस कर गया है। भारत का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 160 ट्रिलियन रुपये, 160 लाख करोड़ रुपए फिर से क्रॉस कर चुका है। तो दोस्तों ये स्टॉक मार्केट के लिए बहुत बहुत पॉजिटिव खबरें हैं। लेकिन जो आश्चर्यजनक तथ्य है कि भारत की इकोनॉमी 10% से कॉन्ट्रैक्ट होने जा रही है, आरबीआई ने कह दिया है। मेरा अनुमान 15 से 25% के बीच का पहले दिन से रहा था, 10% तक तो आरबीआई भी आ गया। अभी आगे आगे देखिए होता है क्या।
तो इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्शन में है, हमारे 70 साल के आजाद भारत के इतिहास में पांचवा रिसेशन चल रहा है, सबसे खतरनाक रिसेशन चल रहा है और स्टॉक मार्केट आसमान में जा रहा है। तो ये एक बिल्कुल डीलिंक्ड जो इकोनॉमीज होती हैं, एक फाइनेंशियल इकोनॉमी और एक रियल इकोनॉमी, उसका इससे बेहतर सबूत नहीं मिल सकता। दो बड़े इवेंट हुए दोस्तों जून 2019 से जब से Modi गवर्नमेंट टू बनी। पहला कॉर्पोरेट टैक्स कट मिला 1,40,000 करोड़ का और दूसरा कोविड का पैंडेमिक आया। इन्होंने स्टॉक मार्केट की दिशा और दशा को तय किया है। अब तीन तरह के कंपनियों के इंडेक्स होते हैं। एक तो होता है लार्ज कैप जिसमें सारे ब्लू चिप्स आते हैं, एक होता है मिड कैप, इसमें सारे मीडियम लेवल की कंपनीज, और एक होता है स्मॉल कैप, सारी छोटी लिस्टेड कंपनीज होती हैं। तो जहां बिग कैप को तो जो है, लार्ज कैप को जो है रिलायंस, इंफोसिस, एशियन पेंट जैसी कंपनियां खींच रही हैं, लेकिन स्मॉल कैप्स ने इतना अच्छा नहीं किया है। तो ये पहला है, ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग है। तो हमारे दो सवाल यहीं पर ऑफिशियली नोट करें, वॉलंटियर्स कंपाइल करें, उत्तर दें। पहला, explain the concept of a stock market index, explaining 5 different indices from the world. दूसरा, what is the idea behind market capitalization of a stock market और अ कंट्री। अब आप देखेंगे चार और चार्ट्स, तो सबसे पहले आप देखेंगे ये जितनी रैली चल रही है, तथाकथित रैली कि जो बाजार ऊपर उछल जाता है, वो बेसिकली जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, रिलायंस हो गई, एचसीएल टेक हो गया, एशियन पेंट्स, इंफोसिस, नेस्ले, इन्होंने काफी खींचा है। पैंडेमिक पैरेलल में चल रहा है, कोई भी ये नहीं कह रहा है कि पैंडेमिक खत्म हो गया। हेल्थ मिनिस्टर साहब खुद आके चेतावनी दे के गए कि त्योहारों के मौसम में भैया डिस्टेंसिंग रखना, नहीं तो हालात भयंकर खराब होंगे। डॉक्टर हर्षवर्धन ने बहुत अच्छी एडवाइस दी है, मेरा आप सबसे निवेदन है उनकी एडवाइस को मानो भैया। और खुद आरबीआई वाले बोल रहे हैं कि we really do not know how the pandemic will pan out finally. तो पैंडेमिक खत्म नहीं हुआ, रोज 1000 लोग तो भारत में मर ही रहे हैं पैंडेमिक से। तो ऐसे में इस तरह कुछ स्टॉक्स का आउट परफॉर्म करना एक बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस ही कहलाया जाएगा। हालांकि एक्सपर्ट्स कहते हैं कि बहुत सारे स्टॉक्स ओवर वैल्यूड हैं और सही समय आने पर बहुत तेजी से करेक्शन भी होगा। अब अगर आप छठे ग्राफ की तरफ बहुत ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि भारत में बहुत ज्यादा पैसा बाहर से आ रहा है वाया दी एफपीआई, जिन्होंने बीच में काफी पैसा निकाला था, अभी हजारों करोड़ रुपए वो लगा रहे हैं, जबकि डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड जो है वो धीरे धीरे बाहर निकल रहे हैं। तो जहां आप बात करते हैं ईसीबी की लिक्विडिटी, फेडरल रिजर्व की लिक्विडिटी, इन्होंने इतने ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स डाले हैं कि उसमें से हजारों करोड़ रुपया घूम घाम के इमर्जिंग मार्केट में आ रहा है। तो मार्केट को यह पता है कि लिक्विडिटी की तंगी तो होनी नहीं है। उसके अलावा top company basically winner takes all market बन गए हैं, तो रिलायंस रिटेल एक तरफा खेल खेलने के मूड में है। तो ऐसे कंपनियों के शेयर आसमान को छुएंगे और सारे बाजार वन हॉर्स या टू हॉर्स बाजार बन के रह जाएंगे।
इस सब का नेट नेट असर स्टॉक मार्केट पे आ रहा है। अदरवाइज ब्रॉडर रियल इकोनॉमी से ऐसे कोई इंडिकेटर्स अभी तो नहीं है। तो हमारा अगला तीसरा सवाल नोट करें, why is it being said that most of the market will turn into a one horse और अ टू हॉर्स रेस। तो ये था भारतीय स्टॉक मार्केट का एक अपडेट लेटेस्ट आज के डेटा के हिसाब से। उम्मीद करता हूं आपको फायदा हुआ। प्यारे दोस्तों, आप में से कितने लोग स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं बताएं। आते ही सेशन को शेयर और लाइक जरूर कीजिएगा। तो आरबीआई की एमपीसी अक्टूबर 2020 पॉलिसी भी आ गई, हर दो दो महीने में पॉलिसी आती है। और बहुत मजे की बात यह रही इस साल की पूरा 2020 लगभग खत्म होने आया, लेकिन आरबीआई ने अभी तक फॉरवर्ड गाइडेंस इन्फ्लेशन का और GDP का देने से ही इनकार कर दिया था, क्योंकि आरबीआई को अनिश्चितताएं इतनी लग रही थी कि इन्फ्लेशन पे क्या बोलूं, GDP पे क्या बोलूं, तो वो टालते गए टालते गए टालते गए। लेकिन फाइनली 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 एमपीसी में तीन नए सदस्य भी आए, तीन गए तीन आए हैं। और अब एमपीसी की तरफ से, आरबीआई की तरफ से सीपीआई बेस्ड इन्फ्लेशन का भी एक टारगेट दे दिया गया है, एक्सपेक्टेशन दे दिया गया है, और GDP का साल भर में क्या हाल होगा उसके बारे में बताया है। तो अभी फिलहाल भारत में जो है RBI is on the forefront of battling the downturn. कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आरबीआई अपने सारे हथियार गोला बारूद लेके लड़ाई लड़ रहा है, और वहीं जो फिस्कल है यानी कि सरकार है और जो कॉर्पोरेट्स हैं वो आरबीआई की आड़ लेके खड़े हुए हैं। तो आरबीआई क्या कर रहा है, इंटरेस्ट रेट गिराने की कोशिश कर रहा है, फिस्कल मॉनेटरी स्टेबिलिटी देने की कोशिश कर रहा है, और लिक्विडिटी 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 पुश करता चला जा रहा है। इसीलिए शिकायत ये भी है लोगों को कि भैया सेवर्स की हालत खराब हो रही है, बोरोवर्स के लिए तो अच्छा समय आ गया है, जबकि भारत में सेवर बोरोवर से कई गुना ज्यादा है। हमारा अगला ऑफिशियल सवाल नोट करें, कंपाइल करते चलें, ये सब चीज़ें आपको बहुत मददगार होंगी। मैंने प्रीलिम्स पेपर वन का पूरा एनालिसिस लगा दिया, आपने देख लिया अच्छे से, नहीं देखा तो आज के आज देखो। प्यारे दोस्तों, हमारा अगला सवाल नोट करें, What is the dichotomy between serving the interests of the borrowers more than those of savers in a country like India where the savers outnumber borrowers by a large margin? नया एमपीसी भी बन चुका है और आरबीआई ने GDP और सीपीआई के पूरे के पूरे अपने एक्सपेक्टेशंस दे दिए हैं। उनका कहना है कि अभी तीनों क्वार्टर में नेगेटिव जाएगा, लेकिन चौथे क्वार्टर में थोड़ा सा पॉजिटिव होगा। मुझे इस पे काफी डाउट है, इस साल पॉजिटिव नहीं हो पाएगा, अगले साल से थोड़ा थोड़ा पॉजिटिव होना शुरू होगा। लेकिन आरबीआई की पोजीशन भी हम समझते हैं, उनके लिए कहना भी जरूरी होगा। तो आरबीआई बेसिकली कह रहा है कि इन्फ्लेशन बढ़ा तो है, लेकिन ये सब है सप्लाई साइड कंस्ट्रेंट। लॉकडाउन में अब सब कुछ बंदी हो गया तो इन्फ्लेशन तो बढ़ना ही था, सप्लाई नहीं हो रही है, धीरे धीरे ईज आउट हो जाएगा और इसलिए वी आर ओके, थोड़ा इन्फ्लेशन ज्यादा है लेकिन अभी हम रेट बढ़ाएंगे नहीं, इसी को अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी कहते हैं। तो हमारा अगला सवाल नोट करें, what do we mean by an accommodative monetary policy from the RBI. तो ये था भैया अक्टूबर एमपीसी की कुछ दो तीन महत्वपूर्ण बातें। अब चलते हैं पॉल्यूशन की तरफ। तो ये लेटेस्ट एक डेटा आया है, बड़ा डरावना डेटा है भैया मेरे। India remains the number one emitter of sulphur dioxide. अब ये है बहुत ही जहरीली गैस। दुनिया भर में अट्ठाईस हजार सात सौ।
Kilo ton sulphur dioxide 2019 में उत्सर्जित हुआ। भारत में 6000 किलो टन था इसमें से। भारत के जो हॉटस्पॉट हैं सल्फर डाइऑक्साइड के, सिंगरौली, नेवेली, कोरबा, तलचर, वाइजैक, मुंद्रा, कच्छ, कोरडी, जहां भी पावर प्लांट्स हैं और दूसरे इस तरह की फैक्ट्रीज हैं, सल्फर डाइऑक्साइड का जहर आसमान में जाता है, वायुमंडल में जाता है। अब इतिहास में तो करोड़ों करोड़ों सालों से जब जब ज्वालामुखी विस्फोट हुए हैं, SO2 आया ही है बाहर, लेकिन ये इंसान के अपने ज्वालामुखी अलग ही फट रहे हैं। तो it's a by product of copper extraction and burning of fossil fuel. तो जहां जहां फॉसिल फ्यूल्स में सल्फर कंपाउंड मिले, SO2 बनता ही बनता है और इंसान के लिए बहुत घातक होता है। तो सल्फर डाइऑक्साइड पॉल्यूशन को रोकना सरकार की प्रायोरिटी होनी चाहिए। और कहीं ना कहीं हम बहुत बुरी तरह से इसमें पिट तो रहे हैं, क्योंकि चाइना हमसे आधे से भी कम कर रहा है, जबकि चाइना का ओवरऑल एनर्जी आउटपुट हमसे 4 गुना से ज्यादा है। तो हम कहीं ना कहीं तो मैनेजमेंट में फेल हो ही रहे हैं ना भैया। तो हमारा अगला सवाल नोट करेंगे, what are the major health hazards because of sulphur dioxide. अब चलते हैं शिक्षा की तरफ, पैंडेमिक की तरफ, ऑनलाइन एजुकेशन की तरफ। भारत में हमेशा से पिछले 70 सालों में सभी सरकारों की तमाम कोशिशों के बावजूद एक रूरल अर्बन डिवाइड काफी रहा है। ग्रामीण शहरी जो एक अंतर होता है जिसको पाटने के लिए बहुत कोशिशें की गई, लेकिन यह हमेशा रहा। पेंडेमिक ने इस खाई को एक झटके में पकड़ के ऐसा चौड़ा कर दिया भैया मेरे। बेसिकली हुआ यह है कि पेंडेमिक के बाद आप और हम कई लोग जो शहरों के हैं, हमारे घरों में कंप्यूटर हैं, स्मार्टफोन है, 4G internet है, वाईफाई है, ब्रॉडबैंड है, सब लगा हुआ है। तो हमने महसूस ही नहीं किया, हम ऑनलाइन एजुकेशन में शिफ्ट हो गए। जो लोग पहले से थे मेरे तरीके तो कई सालों से यही कर रहे हैं, हमें महसूस नहीं हुआ। गांवों में अचानक से बहुत दिक्कत हो गई, कई जगह 4G नहीं है, 4G है तो घरों में स्मार्टफोन्स नहीं है, तो वो गाय बैल बेच के स्मार्टफोन बच्चों के दिला रहे हैं, स्कूल सारे बंद हो गए, मिड डे मील बंद हो गए। अब ये सब आ गया तो बिजली चली गई तो कंप्यूटर चल नहीं सकता, टीचरों को ट्रेनिंग नहीं दी हुई है तो टीचरों को ट्रेनिंग देना आवश्यक है। कहने का मतलब यह है कि हमारे ग्रामीण छात्रों के लिए ऑनलाइन बहुत बड़ा एक चैलेंज बन गया है। मतलब ऑनलाइन में पढ़ाई लिखाई तो बाद में करेंगे, पहले ऑनलाइन एक्सेस तो कर लें। So the rural urban gap has become a huge problem. They are struggling with internet, power, devices, support. Teachers को ट्रेनिंग भी चाहिए, लेकिन ओवरऑल जो सेंस अब आ रहा है कि भारत का ये डिजिटल डिवाइड जो है रूरल अर्बन का, इसे भरने में अभी बहुत समय लगेगा। लेकिन समय तो है नहीं, क्योंकि रोज एक एक दिन तो खत्म हो रहा है। तो ये जो एक साल प्रैक्टिकली स्कूल बंद हुए हैं और एक अर्बन बायस के साथ डिजिटल चला गया एजुकेशन ऑनलाइन, इसका असर जो poor learning outcomes of crore of rural students होगा, 5 6 7 साल बाद बिल्कुल फूट के सामने दिखाई देगा। जैसे मैल नरिशमेंट का एक अलग चैप्टर बिल्कुल इसी तरह से आगे आएगा। तो दोस्तों इससे ओवरऑल भारत पर असर आएगा, भारत के लोगों पर असर आएगा। तो हमारा अगला सवाल नोट करेंगे, what are the fundamental challenges the students in rural India are facing in online education and what long term impact will India face.
Sanitizers and soaps can damage a lot. अब मैं तो आपको हमेशा बोलता आया कि कोरोना माता की इज्जत करो, चार दोस्त बना लो, soap, sanitizer, mask and glove. लेकिन भारत सरकार का यह कहना है कि भैया बहुत ज्यादा सैनिटाइजर और सोप लगाओगे तो बहुत दिक्कतें होंगी। हंड्रेड परसेंट सही बात है। देखिए, जब हम आपको बोलते हैं कि सैनिटाइजर सोप्स को दोस्त बनाओ, उसका यह मतलब नहीं होता कि आप ऐसे भर भर के सैनिटाइजर लो। आप एक बार लेंगे, it is more than enough, उसको रगड़ना है। अब आपने एक बार की बजाय उसको चार बार फ्लश करके लिया, गए काम से। साबुन आप यूज कर रहे हैं, लिमिटेड तरीके से यूज कीजिए, बहुत ज्यादा यूज करने की जरूरत नहीं। बाहर होके आए तब अच्छे से कीजिए, उसके अलावा करने की जरूरत नहीं है। तो इसमें भी तो आपको रोकना है। अब आप सोच रहे हो कि सर इससे नुकसान क्या हो सकता है, बिल्कुल वही अभी बताएंगे। दो बहुत बड़े नुकसान हैं, anti microbial resistance AMR, antibiotic resistance ABR, ये दोनों डेवलप हो जाता है। तो ये रिमार्केबल चीज है, सुपर बग बनते हैं। बेसिकली अभी एम्स के अधिकारी, एम्स के एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं कि भारत में लोगों को सोप्स और सैनिटाइजर से ऐसा प्यार हो गया है और इतना ज्यादा मिसयूज हो रहा है कि wrong and excessive use is dangerous. Why? Anti microbial resistance हो जाता है। कैसे? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट माइक्रोब्स पैदा होने लग गए हैं जो हमारे पूरे ह्यूमन इकोसिस्टम में बिल्कुल एंट्रेंच हो गए, यानी बिल्कुल एकदम पांव जमा के बैठ गए। इसलिए साबुन और सैनिटाइजर्स बहुत ज्यादा इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि इससे जो माइक्रोब्स हैं उसमें वायरसेस भी आ गए, फंगस भी आ गए, बैक्टीरिया भी आ गए। ये धीरे धीरे इनकी अगली पीढ़ियां जो पैदा हो रही हैं वो और मजबूत पैदा हो रही हैं, जिन पे सोप्स और सैनिटाइजर का असर नहीं होगा। आप समझ रहे हैं, इसलिए जुडिशियस यूज। अब एएमआर जो होता है, ये डॉक्टर्स का कहना है कि भारत में एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। क्यों? इन पे दवाइयों का असर ही नहीं होता ना फिर। तो जैसे बहुत खतरनाक कुछ सुपर बग्स जिनके शरीर में पहुंच जाते हैं, उनको कोई बीमारी हुई, अब उनको दिए जा रहे हैं एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक की सौ से ज्यादा भैया प्रजातियां होती हैं, टाइप्स होते हैं, एक भी एंटीबायोटिक काम नहीं कर रहा है और फिर मुश्किल से एकदम हाईएस्ट क्वालिटी के एक दो ने काम किया। तो ये बहुत बड़ी चुनौती है। एएमआर को लेकर डॉक्टर्स का कहना, अब एक दूसरे मुद्दे पर आते हैं, पैंडेमिक को एक मिनट के लिए छोड़िए, कि हेल्थ केयर हो, वेटरिनरी हो, एग्रीकल्चर हो, तीनों को मिलकर लड़ना पड़ेगा। देखिए, हेल्थ केयर है ना, आपने और हमने गलत ढंग से दवाइयां ली, एएमआर हो गया। वेटरिनरी में तो गाय को, भैंसों को, चिकन में हर जगह ठूसे जा रहे हैं एंटीबायोटिक्स, कहीं दूध ज्यादा पैदा करने के लिए, कहीं मांस का वॉल्यूम बढ़ाने के लिए, प्लांट्स में दिए चले जा रहे हैं। तो ये पूरा वेटरिनरी और एग्रीकल्चर, तो तीनों जगह आपको रैशनलाइज करना पड़ेगा यूज ऑफ सच मेडिसिन। ये कहना है एएमआर और एबीआर का। इससे जुड़े कुछ बहुत अच्छे इनपुट्स मैंने यहाँ आपके लिए रेडी किए हैं कि what is anti microbial resistance and what is antibiotic resistance. इसको पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा, आपके लिए बहुत बहुत यूजफुल है। दवाइयां बेसिकली अप्रभावी हो जाती हैं, निष्प्रभावी हो जाती हैं। हमारा अगला सवाल, explain at length the difference between anti microbial and antibiotic resistance. Anti microbial में दोस्तों सब आ जाते हैं, antibiotics, anti fungals, antivirals, anti malarials, anthelmintics, सब कुछ आ जाते हैं।
आगे चलते हैं, प्रधानमंत्री ने स्वामित्व योजना लॉन्च कर दी है। तो स्वामित्व योजना ई ग्राम स्वराज के नाम से जो आई है, बेसिकली कहना यह है कि भारत के ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को अपने प्रॉपर्टी के टाइटल डीड्स लेने में बहुत दिक्कतें हुई हैं, आज तक उसका अच्छा सिस्टम ही नहीं बना। तो अब हमने ड्रोन से मैपिंग कर ली सर्वे ऑफ इंडिया की मदद से और हमने बहुत बढ़िया तैयार करवा दिया है। तो इनका कहना यह है प्रधानमंत्री का और सरकार का कि भारत के पास 70 सालों में भी ग्रामीण क्षेत्रों में प्रॉपर्टी के पेपर सही ढंग से बने, ऐसा एक फॉर्मल प्रॉपर्टी ओनरशिप का सिस्टम बड़ा कमजोर रहा है। ऐसा नहीं है कि नहीं रहा है, कमजोर रहा है। तो सरकार ये चाहती है कि ये सिस्टम बने, लोगों के पास प्रॉपर्टी के पेपर्स आए, जिससे उसके ऊपर टैक्स लगाने का काम पंचायतें कर सकती हैं, जिससे लोग बैंकों से लोन लेने के लिए प्रॉपर्टी के फॉर्मल कागज देके लोन उठा सकते हैं। तो monetising of a property can happen as a collateral etcetera etcetera. और ये अगर भारत भर में हमने किया तो ग्रामीण क्षेत्र को मेन स्ट्रीम बैंकों से लोन उठाने में आसानी रहेगी, मतलब स्टिमुलस नहीं देना पड़ेगा। तो अब इनका कहना यह है कि पंचायती राज को मजबूत करने के लिए हमने स्वामित्व योजना में डॉक्यूमेंट देना शुरू किए हैं और एक टोकन बेसिस पे भी 1 लाख से ज्यादा डॉक्यूमेंट दिए गए। इनका अंतिम लक्ष्य करोड़ों में होगा। डिटेल मैप हमने बनाए ड्रोन्स के माध्यम से और विलेजेस अब लोन ले सकते हैं और पैरेलल में पंचायत में सब तरफ ब्रॉडबैंड लगाने की योजना तो चली रही है। तो ये है पूरी पूरी कहानी प्यारे दोस्तों स्वामित्व स्कीम की। अच्छी स्कीम है। अल्टीमेटली भारत की जो सबसे बड़ी समस्या रही है, जिसको केवल पार्शियली सॉल्व किया गया आजादी के बाद, वो है लैंड रिफॉर्म्स। जब तक भूमि सुधार पूरे भारत में डंके की चोट पे ढंग से नहीं होंगे, अतिशेष भूमि का गरीबों में वितरण नहीं होगा, गरीबी को कोई हटा नहीं पाएगा। और लैंड रिफॉर्म आधे अधूरे होकर छूट गए, सच्चे अर्थों में कभी नहीं हो पाए। विनोबा भावे जो कि एक इंडिविजुअल सत्याग्रही थे, महात्मा गांधी के अनुयायी थे, उन्होंने पदयात्रा निकाल के लाखों एकड़ जमीनें जमींदारों से फ्री करवा ली। लोगों ने प्यार मोहब्बत से गांधी जी के प्रति प्यार के चलते भूदान आंदोलन में लाखों एकड़ जमीनें दे दी जो गरीबों में बटी। लेकिन दुर्भाग्य रहा कि नेहरू की सरकार हो, इंदिरा गांधी की सरकार हो, ये उस भूदान आंदोलन को सही ढंग से यूज ही नहीं कर पाई, वो पूरा आंदोलन ही खत्म हो गया। नहीं तो वो अपने आप में एक वॉलंटरी लैंड रिफॉर्म लाता। ऐसा नहीं है कि सरकारों ने नहीं लाया है, कुछ कुछ राज्यों ने बहुत अच्छे लैंड रिफॉर्म्स किए हैं। केरल हुआ, पश्चिम बंगाल हुआ, कई जगह बहुत अच्छे हुए हैं, दूसरे राज्यों में आधे अधूरे हुए हैं लेकिन हुए हैं। अब समय है कि वो बचा खुचा काम भी हो। फिलहाल तो अभी यहाँ पर हम ये प्राइवेट प्रॉपर्टी की जो बात कर रहे हैं, ये वाला एडिट है। उम्मीद करता हूं आपको मजा आया। हमारा अगला सवाल, what will be some of the benefits of this Svamitva Yojana of government of India. तो भैया इतनी जल्दी गूगल के ऊपर स्क्रू कस दिया जाएगा, ये किसी ने सोचा नहीं था। लेकिन भारत में अचानक से जितने भी स्टार्टअप्स हैं ये गूगल से भयंकर नाराज हो गए हैं और अचानक से सब competition commission, competition commission, competition commission का गाना गा रहे हैं। This is very funny and I find it very very इंटरेस्टिंग है, मेरे चेहरे पे मुस्कान आती है जब भी मैं स्टार्टअप फाउंडर्स को सबको देख रहा हूं भारत के, चिल्ला रहे कि गूगल इज अब्यूजिव, गूगल ये। I mean, how many of these startups themselves are following the competition law and not indulging in data abuse? ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है। छोटी छोटी IT companies जो हैं वो इतना डेटा अब्यूज कर रही हैं, इतना राइट टू प्रिवेसी का हनन कर रही हैं, उनको कानूनों से कोई मतलब ही नहीं है, उनको कोई राइट टू प्रिवेसी का कॉन्सेप्ट ही नहीं पता, वो इन सब कानूनों के ऊपर हैं। और ये सब लोगों को गूगल से शिकायत है। अच्छी बात है, होना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं खुद के गिरेबान में भी झांक के देखना पड़ेगा। तो ये लड़ाई गूगल के सामने अचानक से आ गई और अब इन लोगों ने तो सीधे सीसीआई से शिकायत कर दी और ये बोला कि भैया इनकी सारी प्रैक्टिसेस अब्यूजिव हैं, पॉलिसीज आर्बिट्री हैं, प्ले स्टोर कंपलसरी कर रहे हैं, थर्टी परसेंट का शेयर मांग रहे हैं और भारत की सौ में से डिजिटल यूज करने वाले नाइन्टी फाइव लोग गूगल यूज करते हैं और ये ओएस और प्ले स्टोर दोनों थोप देता है, एंड्रॉइड थोप देता है और गूगल का पूरा स्वीट साथ में थोप देता है, तो ये कहां से कंपटीशन हुआ? तो सीसीआई को इसके ऊपर लगा, लगा, लगाम लगा देनी चाहिए। तो basically <clears throat> the whole idea here is that somehow sooner or later Indians have now realised कि हम कितने ज्यादा कोलोनाइज हो चुके हैं गूगल के द्वारा, फेसबुक के द्वारा, एप्पल के द्वारा, अमेजन के द्वारा, और हमें हमारे इंडियन ऑल्टरनेटिव प्रॉपर कॉम्पिटिटिव तरीके से निकालने ही पड़ेंगे। वहीं अमेरिका में अगर Biden जीतते हैं, Trump जीत गए तो कुछ नहीं, अगर Biden जीतते हैं तो बिग टेक का टूटना तय है। उनकी तो रिपोर्ट आ चुकी है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में कि जितनी ये चार बिग टेक फर्म्स मैंने अभी नाम लिया, they are all out and out abusive. ये ऑफिशियली अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव चार सौ पचास पेज की रिपोर्ट है और इसलिए फेसबुक के टुकड़े टुकड़े कर देने चाहिए, व्हाट्सएप अलग करो, इंस्टाग्राम। तो अगर Biden जीते, अगर, जिसकी संभावना अब थोड़ी बढ़ती जा रही है, तो दो हज़ार इक्कीस में आपको बहुत बड़े-बड़े धमाके सुनने को मिलेंगे और अचानक से data privacy, right to privacy, ये चीजें भारत में एकदम से हेडलाइन बनेंगी। तो ये एक प्रेडिक्शन के रूप में समझ लीजिए। हमारा अगला सवाल, why are Indian startup suddenly up in arms against Google's so called abusive practices? ये है पूरा गूगल का एम्पायर, आपके सामने है पूरी कहानी। बहुत मजेदार खेल चल रहा है इनका और डेटा के ये बादशाह हैं पूरे के पूरे। बहुत बहुत अच्छी खबर है भैया, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को नोबेल पीस प्राइज दिया गया और बेसिकली रिकॉग्निशन है इनके पूरे काम का। ये मैंने वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के डॉक्यूमेंट्स में से बारह बिंदु निकाले हैं, जो डिटेल में पढ़ना चाहते हैं पीडीएफ डाउनलोड करके इसको पढ़ें। यह है विश्व खाद्य कार्यक्रम का पूरा का पूरा बारह बिंदुओं में उनका कॉन्ट्रीब्यूशन। अब बेसिकली इनको नोबेल पीस प्राइज क्यों दिया जाना चाहिए, मैं आपको नाइनटीन थर्टीज, फोर्टीज, फिफ्टीज में ले जाना चाहूंगा। आज तो दो हज़ार बीस है, नब्बे साल पहले ले जाता हूं। अमेरिका के राष्ट्रपति जो भी होते थे उनको एक बहुत बड़ा डर ये लगता था कि कम्युनिज्म सब तरफ फैल जाएगा, साम्यवाद सब तरफ फैल जाएगा, और साम्यवाद के फैलने का सबसे बड़ा कारण होगा भूख। पेट की भूख लोगों को बंदूक उठाने पे मजबूर करेगी। इसलिए अमेरिका के राष्ट्रपति ने नाइनटीन फोर्टीज और फिफ्टीज में ग्रीन रेवोल्यूशन की टेक्नोलॉजीज में इन्वेस्ट किया। मेक्सिको में ग्रीन रेवोल्यूशन लाए, नॉर्मन बोरलो जैसे सैकड़ों वैज्ञानिक गए, और उसके बाद अमेरिका के राष्ट्रपति ने वो ग्रीन रेवोल्यूशन को पूरी दुनिया में फैलाना शुरू किया क्योंकि कम्युनिज्म को रोकना था। आपको लॉजिक समझ में आया ग्रीन रेवोल्यूशन के पीछे का?
आज हम ये देख रहे हैं कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम बहुत शानदार काम कर रहा है, बिकॉज अगर दुनिया में शांति चाहिए तो पहले भूख मिटाओ, भूख मिटाए बिना शांति नहीं हो सकती है। और पिछले साल इन्होंने 88 कंट्रीज में 10 करोड़ लोगों के भोजन का प्रबंध किया, तो मतलब ये तो बहुत ही नोबल काम कर रहे हैं। और ये वहां काम करते हैं जहां कोई भरोसा नहीं कि कल आप जिंदा रहोगे कि नहीं, वॉर, कॉन्फ्लिक्ट, क्लाइमेट चेंज। तो एक बार कमेंट थ्रेड में लिख दो भैया, United Nation Food Agency, World Food Programme जिंदाबाद जिंदाबाद। अच्छे लोगों के काम पे जिंदाबाद तो करना ही पड़ेगा, नहीं तो कैसे दुनिया में लोग अच्छा काम करेंगे। तो प्यारे दोस्तों, ये इसके 12 बिंदु हैं वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के। शांति पुरस्कार नोबेल का इस साल इनको मिला, 100% वेल डिजर्व्ड है, क्योंकि जहां अगर भूख मौजूद है तो वहां कभी भी शांति नहीं हो सकती। उसी तरह एक दूसरा बहुत प्यारा स्टेटमेंट है जिसका एनालिसिस आप हमें दीजिएगा, there can be no peace until justice eludes a large part of the population. No justice no peace. इसके ऊपर भी आपके व्यूज का स्वागत है। तो दोस्तों, हमारा लाइव कोर्स अगले मंडे से शुरू हो रहा है, पूरी जानकारी लीजिए, live dot PT education पे आ जाइए, फॉर्म भर दीजिए, हमारी टीम से बात कीजिए, आज के आज एनरोल कर लीजिए। बहुत शानदार प्रोग्राम है, बहुत मजा आने वाला है। प्रीलिम मेन पूरा कवर करेंगे, इसमें बहुत मॉडर्न तरीके से लाइव पूरी चैटिंग के साथ पढ़ाई होगी, आपके सारे डाउट्स क्लियरिंग होती रहेगी। I hope you will enroll and give us all the support. Thank you very much. Parallel में हमारे courses हमेशा उपलब्ध हैं, कॉम्बो courses भी अवेलेबल हैं। टीम से आप बात करें, जानकारी लें, एनरोल करें। चाइना बड़ा नाराज हो गया क्वाड से, और क्वाड नेशंस जो आपस में मिले तो वहां पर चाइना को बहुत बुरी तरह से आग लग गई। टोक्यो में सब मिले और आप जानते ही हैं जापान के प्रधानमंत्री बदल चुके हैं, आबे शिंजो साहब बीमार हैं, वो रिजाइन करके चले गए हैं, और जापान के जो नए प्रधानमंत्री आए हैं भैया, उन्होंने इस मीटिंग को फिजिकली कंडक्ट करवाया और इस मीटिंग में पूरी पूरी चर्चा एक ओपन इंटरनेशनल सिस्टम जो कि रूल्स ड्रिवन होगा उसकी बात हुई। क्वाड नेशंस की मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस में अमेरिका ने खुलकर चीन को एक खतरा बताया दुनिया के लिए। चाइना बोलता है कि बाकी तो नाम नहीं ले रहे, ये अकेला अमेरिका हमारा नाम ले रहा है, तो क्लोज क्लिक बना लिया है। और साथ ही साथ चाइना ने कहा कि जापान और ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका का जो सपना है एक एशियन नेटो बनाने का, बेसिकली क्वाड एक एशियन नेटो बन जाएगा। चाइना बेसिकली आपस में लड़ाने की कोशिश कर रहा है दूसरों को, तो चाइना का कहना है कि ये एशियन नाटो बनाना चाहता है और इंडिया कभी नहीं जुड़ेगा इसके साथ, क्योंकि हमने इंडिया को देखा है 1950 से ये सबके साथ दोस्ती रखता है, ऐसा कभी नहीं होता है कि ये सिर्फ किसी एक के साथ दोस्ती करे। बड़ा इंटरेस्टिंग एंगल इन्होंने दिया है। हमारा अगला सवाल नोट करें, what are the various interpretations of the emerging Quad coalition. RBI ने अब खुल के बोल ही दिया फाइनली कि भैया 10% के आसपास का ये कॉन्ट्रैक्शन होगा, लेकिन अगले साल चीजें बहुत सुधर जाएंगी। और फिलहाल इकोनॉमी के सारे सेक्टर्स तीन हिस्सों में बट गए हैं, एक वो जो अच्छा कर रहे हैं, एक वो जिनमें अभी फॉर्म बचा है और वो किसी तरह करके निकल आएंगे, और तीसरा ये जो स्लॉग ओवर्स खेलेंगे, लंबे समय तक खेलते रहेंगे, धीरे धीरे बाहर आएंगे। और शेप ऑफ द रिकवरी क्या होगी हमें पता नहीं है, वी है, यू है, एल है, डब्ल्यू है, के है, देखेंगे, लेकिन बेसिकली 3 स्पीड रिकवरी होगी, ये इन्होंने भी कह दिया कि तीन अलग अलग गति पर रिकवरी चलेगी। देखिए 100 बातों की एक बात, ये सारी टेक्निकल भाषाओं को छोड़ दो, बेसिकली उन्होंने ये कहा है कि दिसंबर 2021 तक चुनौतियां बनी हुई हैं। 100 बातों की एक बात। हमारा अगला सवाल, what does governor Das mean by the 3 speed recovery for India? बहुत बहुत बधाई हो सभी भारतीयों को, रुद्रम 1 मिसाइल तैयार हो गई है। रुद्रम रिसीवर ऑफ सॉरोज, इसका मतलब होता है रुद्रम 1 जो है ये एंटी रेडिएशन मिसाइल है, एआरएम, उसको new generation anti radiation missile NGARM भी कहते हैं। रुद्रम 1 सुखोई से उसको छोड़ा है, बहुत खतरनाक मिसाइल है। बेसिकली क्या है दोस्तों कि ये सारी मिसाइलें जो होती हैं, अब मेरा फाइटर जेट सामने वाले को मारने जा रहा है तो उनके जैमिंग सिस्टम लगा देंगे कि मेरे फाइटर जेट के इलेक्ट्रॉनिक्स ही खराब हो जाए, कम्युनिकेशन, तो उस जैमर को मेरा रुद्रम जाके उड़ा देगा, उनके रेडार को उड़ा देगा। अब उनके पास भी कोई मिसाइल होगी जो मेरे रुद्रम को भी उड़ा सकती है। ये एक एवोल्यूशनरी आर्म्स रेस से चलती रहेगी। तो रुद्रम 1 जो है वो इतनी खतरनाक मिसाइल है कि ये एयर टू सरफेस मिसाइल है, सुखोई से छोड़ा जाएगा, किसी भी प्लेन से छोड़ा जाएगा, मैक्सिमम 200 किलोमीटर दूर मार कर सकता है, तो ये बियॉन्ड विजुअल रेंज है। 15 किलोमीटर की ऊंचाई तक छोड़ा जा सकता है और इसकी मैक्सिमम स्पीड 2 मैक हो सकती है। तो ये एक बहुत बड़ा डेटरेंस होगा और एनिमी के जैमिंग स्टेशंस को हम जैम कर देंगे, खत्म कर देंगे, तो फिर हम अटैक करके वापस आ सकते हैं। सामने वाले के पास भी कुछ ना कुछ डिफेंस सिस्टम तो हो गई, लेकिन आप देख रहे हैं पिछले 2 से 3 महीने में हमने ऐसी बहुत सारी चीजों का टेस्टिंग किया, एक संदेश चाइना को देने के लिए कि भैया तू सुधर जाना, नहीं तो रुद्रम हो जाएगा तेरा। सो आई होप आपको समझ में आ गया रुद्रम मिसाइल क्या है। हमारा अगला सवाल, what is the concept of an anti radiation missile? अगर अंग्रेजी में जरा भी दिक्कत है, बिंदास दिल खोल के इसका आज के आज एनरोल कर लीजिए। 100 सेशंस का बहुत खूबसूरत पेन ड्राइव कोर्स है, हजारों बच्चों ने पढ़ा है, बहुत फायदा होगा आपको। कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए तो ये वरदान है। Wish you all the best. Power of FT की क्लासेस सुबह 7:30 बजे होती हैं, ज्वाइन करें लाइव मुझे। आज के हमारे दो एडिटोरियल बहुत शानदार हैं, पहले ये वाला ले लेते हैं। 3 नवंबर आ रहा है और अगर 3 नवंबर आ रहा है तो एक टेक्टोनिक शिफ्ट पॉलिटिक्स में हो सकता है। अगर Trump फिर से आ गए, उनका एग्रेशन बहुत सी पॉलिसीज पे बढ़ेगा। अगर वो हार गए तो बहुत बड़े-बड़े पॉलिसीज पे कंप्लीट रिवर्सल हो जाएगा। बहुत सी इंडस्ट्रीज में अचानक से तकलीफ होगी, जैसे बिग टेक को ये लोग तोड़ ही देंगे और लिबरल एजेंडा कंजर्वेटिव से ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाएगा। सारी दुनिया के लिए महत्वपूर्ण इसलिए है कि everyone is invested in America. So whether Biden Harris come और you again have Trump and Pence is going to decide world politics for the next 4 years. प्यारे दोस्तों, ये एक ऐसा एडिटोरियल है अजीत बालाकृष्णन का जो बिल्कुल आंख खोल देगा। देखिए, हम जो सुर्खियां पढ़ते हैं अखबार में और जो सच्चाई होती है उसमें कई बार गैप होता है। अजीत ने वही गैप समझाया है। इनका कहना यह कि भारत एक इलेक्ट्रॉनिक हार्डवेयर मैन्युफैक्चरिंग सपने के पीछे भाग रहा है। ये 1950 से भाग रहे हैं हम और कोई फायदा ही नहीं है, सपने को छोड़ दो, इन्होंने डायरेक्टली बोला है। ये बेसिकली कह रहे हैं कि हम अभी जो हार्डवेयर बनाने के लिए सोच रहे हैं, ये खेल तो कब का खत्म हो चुका है। ये खेल जीत के हारा गया, फिर जीत के हारा गया, सब खत्म हो गया। नोकिया एक हार्डवेयर कंपनी थी इलेक्ट्रॉनिक्स की जो पूरी तरह तबाह हो गई क्योंकि एंड्रॉइड का सॉफ्टवेयर आ गया।
एप्पल का आईओएस आ गया और उन्होंने नोकिया के हार्डवेयर को तबाह कर दिया। तो लड़ाई अब हार्डवेयर की है ही नहीं, 10 साल पहले ही खत्म हो गई। भारत को अब जो सॉफ्टवेयर में फील्ड्स बची हैं डोमिनेशन की, वहां ध्यान लगाना चाहिए। क्लाउड कंप्यूटिंग, जल्दी से जल्दी वहां पैसे लगाओ, इन्वेस्ट करो, क्लाउड कंप्यूटिंग में वर्ल्ड लीडर्स क्रिएट करो, वो सही तरीका है बजाय इलेक्ट्रॉनिक्स हार्डवेयर को चेस करने का। बहुत ही एक इंटरेस्टिंग पॉइंट दिया है, आप एग्री डिसएग्री कर सकते हैं, वो एक अलग बात है, लेकिन पॉइंट तो बहुत शानदार है। पीटी को कंट्रीब्यूट करते चले दोस्तों, और सारे सेशंस को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। मेरी तरफ से आज इतना ही, कल सेशन 33 के साथ फिर मिलेंगे। सेशन को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। प्रीमियम सेक्शन ज्वाइन कीजिए, ज्वाइन का बटन दिया है, और अगले मंडे यानी 19 अक्टूबर से आईएएस की लाइव की क्लास शुरू हो जाएगी, जरूर एनरोल कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।